गर्मा के साथ काम करना आपका अधिकार है इसका अर्थ है आपके काम का सम्मान हो और उसका मूल्य समझा जाए और आपको उचित वेतन मिले इसका अर्थ यह भी है कि काम करते हुए आपको सुरक्षित रहने का अधिकार है घर में उस घर के बिल्दिंग की अहाते में अपने मालिकों के साथ कहीं जाते समय अपने मालिकों के लिए किसी काम से जाते समय अपने मालिकों के किसी दूसरे परिवारिक घर में याद रखें किसी और का घर भी आपका कार्यस्थल ही है, कार्यस्थल पर सुरक्षित महोलबाना आपका अधिकार है, इसका अर्थ है कि आपको अधिकार है, कि आप बिना किसी यौन उत्पीडन के काम कर सके, कार्यस्थल पर यौन उत्पीडन से हमारा क्या मतलब है? किसी को अनुमती नहीं है कि वह आपको अपमान चनक नाम से बुलाए आपको गंदे चुटकुले सुनाए आपके आसपास अशलील गाने गाए अशलील बाते करे आपके बारे में अशलील अफवाए या दुर्भावनापून बाते खिलाए किसी को अनुमती नहीं है कि वह आपको फोन करके तंग करे किसी को अनुमती नहीं है कि वह आपको अशलील चुटकुले या तस्वीरे भेजे किसी को अनुमती नहीं है कि वह आपको अशलील विडियो भेजे किसी को अनुमती नहीं है कि वह आपकी अनुमती के बिना आपका विडियो या फिल्म बनाए किसी को अनुमती नहीं है कि वह आपकी अनुमती के बिना आपकी तस्वीय कीजे किसी को अनुमती नहीं है कि वह आपसे तकराए, आपको नोचे, आपके शरीर को टटोले या सहलाए, आपको मारे, आपको धमकी दे कि यदि आप उनकी हर्दतों पर आपत्ती उठाती हैं तो आपको नौकरी से निकाल दिया जाएगा किसी को अनुमती नहीं है कि वह आपकी सहमती के बिना आपको चूँए, आपको सहलाई या चूँए, आपको घेरे और मद्बूर करे, आपका पीछा करे. अगर इस प्रकार का शोशन करने वाला कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके लिए आप काम करती है, जिसके साथ आप काम करती है, जिसके साथ काम के दोरान आपकी बातचीत होती है सुरक्षित और गरिमा पूर्ण तरीके से काम करने के आपका अधिकार का उलंगन है मैं कैसे समझू कि कोई हरकत यौन उत्पीडन है यदि दूसरे व्यक्ति की कोई भी हरकत आपको आकर्मक या अनुचित लगती है और वह यौना चार से जुड़ी है तो वह यौन उत्पीडन है यदि किसी के वहवार से आपको डर, अपमान, लज्जा या शरम महसूस होती है तो वह यौन उत्पीडन है अगर कोई हरकत आपको गलत लगती है तो वह उत्पीडन है दूसरे व्यक्ति ने ऐसा जान बूच कर करा या नहीं इससे कोई अंतर नहीं पड़ता मुख्या बाद यह है कि आपका अधिकार है कि आप सुरक्षित रहते हुए काम करें आपके मालिकों और सरकार का कर्तव्य है कि आपके इस अधिकार को सुरक्षा मिले एक कानून है जो बादा करता है कि आपको न्याय मिलेगा महिलाओं का कारेस थल पर लेंगिक उत्पीरन निवारन प्रतिशेद और प्रतितोश अधिनियम 2013 Union, NGO और स्वयम सहायता सम्मूत आपका साथ देने, आपकी मदद करने और आपको सहरा देने के लिए है याद रखें, आप अकेली नहीं है